उत्तर प्रदेश के हमीरपुर, जालौन और बांदा में हिंदू रक्षा वाहिनी संघर्ष समिति द्वारा बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार के विरोध में विशाल धरना प्रदर्शन आयोजित किया गया। इस प्रदर्शन में जिले के विभिन्न हिंदू संगठनों से जुड़े हजारों लोग शामिल हुए और एकजुट होकर अपनी आवाज उठाई है। प्रदर्शनकारियों ने बांग्लादेश सरकार से अत्याचारों को रोकने और हिंदू समुदाय की सुरक्षा सुनिश्चित करने की मांग की है।
बांग्लादेश में हमारे जो हिंदू भाइयों के साथ अत्याचार हो रहा है उसके विरोध में भाइयों के साथ आज हमारी बहुत बड़ी मातृ शक्तियों की जो संख्या आई है, इन्होंने बहुत विरोध किया है कि जो वहाँ पे माताओं बहनों के साथ भाइयों के साथ बर्बरता हो रही है उस पर जल्द से जल्द रोक लगाई जाएगी। पूरा हिंदुस्तान सड़क पर आ जाएगा और बांग्लादेश को लेने के देने पड़ जाएंगे। हम सब हिंदू।
ये ज्ञापन बांग्लादेश में हो रहे हिंदुओं पर अत्याचार, मंदिरों को चिन्हित करके उन्हें ध्वस्त करने का जो वहां पर एक कट्टरपंथियों के द्वारा बड़ा ही निंदनीय कार्य किया जा रहा है, पुजारियों को वहां पर चिन्हित कर उनको पकड़ा जा रहा, निश्चित रूप से ये बहुत ही निंदनीय कार्य है और इसके लिए अखिल भारतीय स्तर पर भी विरोध हो रहा है। उसी श्रृंखला में जिले में भी हम लोगों ने इस समिति के तत्वावधान में यह विरोध प्रदर्शन यहाँ पर किया और ज्ञापन भी राष्ट्रपति जी को संबोधित किया है।
तो सरकार से क्या मांगे हैं आप लोगों की?
सरकार से हमारी यही एक सकारात्मक मांग है, जिस प्रकार से सभी वहाँ पड़ोसी देश में इस तरह की अराजकता का माहौल है, तो सरकार को चाहिए कि वहाँ जाकर के जो भी हमारे राजदूत हैं या जो भी इस तरह के बड़े राजनेता राजनेता हैं, वहाँ जाकर के उनको हस्तक्षेप करना ही चाहिए सरकारी स्तर पर। यही
जिस प्रकार आप देख रहे हैं कि जब से शेख हसीना की सरकार का तख्ता पलट हुआ है, तब से बांग्लादेश में जिस प्रकार के वहाँ के कट्टरपंथी लोग चुन चुन कर हिंदू धार्मिक केंद्रों को, मंदिरों को, हिंदू के लोगों की बस्तियों को जलाने का, उजाड़ने का काम कर रहे हैं, मंदिरों को ध्वस्त करने का काम कर रहे हैं, पुजारियों की निर्मम हत्याएं हो रही हैं, हिंदू औरतों के साथ बलात्कार की घटनाएं आम हो गई हैं, हजारों की संख्या में वहाँ पर एक तरह से देखा जाए तो कत्लेआम हिंदुओं का सिर्फ इस आधार पर हो रहा है कि सनातन धर्म के अनुयायी हैं। इस बात से पूरी दुनिया के सनातन धर्म में आस्था रखने वाले डेढ़ सौ करोड़ सनातनियों की न सिर्फ भावनाएं आहत होती हैं, बल्कि पूरी दुनिया का हिंदू इस बात के लिए एक मत होकर, एक राय होकर इस बात के लिए सहमत है कि बांग्लादेश में धर्म के आधार पर जो हिंदुओं के साथ भेदभाव हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, उनकी धर्म संपत्तियां लूटी जा रही हैं, उनकी बहन बेटियों के साथ जो अनाचार कदाचार की घटनाएं हो रही हैं, मंदिरों का ध्वस्तीकरण हो रहा है, उसके खिलाफ बांग्लादेश की सरकार को कठोर कार्रवाई करनी चाहिए। और पूरे देश में साढ़े छः हजार जिलों में एक साथ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एवं जितने भी सनातन धर्म में आस्था रखने वाले अनुषंगिक संगठन हैं, सभी एकजुट होकर भारत सरकार से मांग करने के लिए आज इकट्ठा हुए हैं। उसी के क्रम में बांदा जनपद में भी हमने आज जिलाधिकारी के माध्यम से महामहिम राष्ट्रपति जी को एक ज्ञापन दिया है कि बांग्लादेश में रहने वाले हिंदुओं के हितों की रक्षा की जाए, उनके घर और संपत्ति की सुरक्षा की जाए, उनके जान माल की रक्षा की जाए, वहाँ के जो धर्म पुजारियों को अनावश्यक गिरफ्तार किया गया है उनको तत्काल रिहा किया जाए और अगर कट्टरपंथी सीधी बातचीत या कूटनीतिक चैनल से न माने तो भारत सरकार सैन्य बल का भी प्रयोग कर कर वहां पर धर्मनिरपेक्ष राज्य जो दो हज़ार ग्यारह में शेख हसीना जी ने घोषित किया था बांग्लादेश को, उसको पुनर्स्थापित करने का कार्य करे। यही दुनिया में रहने वाले कोने कोने के एक सौ पच्चीस करोड़ हिंदुओं की एकमात्र मांग और राय है।